नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी लेकर आए हैं। Tax Audit रिपोर्ट की जो ड्यू डेट है उसको सरकार ने एक्सटेंड कर दिया है। कल रात को ही साढ़े बारह बजे ये एक्सटेंशन न्यूज आई है। सर्कुलर जारी किया गया है, सर्कुलर नंबर 10 2024, जिसके अंदर एक्सटेंशन दिया गया है कि जो 30 सितंबर लास्ट डेट थी इसको 7 दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया है, यानी 7 अक्टूबर तक अब आपके पास समय है Tax Audit रिपोर्ट कंप्लीट करने के लिए। आप पर कोई भी पेनल्टी या लेट फीस यहां पर नहीं लगेगी। तो जिन लोगों की ऑडिट अभी भी पेंडिंग पड़ी हुई है उनके पास समय पीरियड अच्छा खासा सरकार ने दिया है, क्योंकि यहां पर देखा जा रहा था टेक्निकल ग्लिचेस आ रही थी पोर्टल पर, जिस वजह से यह एक्सटेंशन किया गया है। हालांकि ये जो एक्सटेंशन है वो लास्ट मोमेंट पे किया गया है, यानी एक दिन पहले ही किया गया है, जबकि ये एक्सटेंशन एक हफ्ते पहले आ जाना चाहिए था। जो लोग इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर डायरेक्ट लॉगिन कर रहे थे उनको लॉगिन करने में भी कई बार दिक्कत हो रही थी, ऑडिट रिपोर्ट फाइल करने में भी यहां पर दिक्कतें आ रही थी, टेक्निकल ग्लिचेस आ रहे थे, जिसकी वजह से सरकार ने देखते हुए सभी टैक्स पेयर्स के लिए यहां पर ड्यू डेट जो वो एक्सटेंड करी है। अगर आप एक कंपनी है तो आपके लिए भी ड्यू डेट एक्सटेंड करी गई है, और अगर आप एक ऑडिट फर्म है, प्रॉपर्टीशिप हो या पार्टनरशिप फर्म हो, आप सभी के लिए जो ड्यू डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। ध्यान रखिएगा, अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन या स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन के लिए अगर रिपोर्ट फाइल करते हैं, ऐसे कोई इंडिविजुअल है या फिर पार्टनर है या पार्टनरशिप फर्म है, तो उन लोगों के लिए कोई ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं है, क्योंकि उन लोगों के लिए ऑलरेडी इंटरनेशनल स्पेसिफाइड डोमेस्टिक के लिए 31 अक्टूबर होती है रिपोर्ट फाइल करने के लिए, तो उन लोगों के लिए कोई एक्सटेंशन नहीं है। लेकिन इनके अलावा अगर कोई कंपनी है, फर्म है, प्रॉपर्टीशिप कंसर्न है, एचयूएफ है, ट्रस्ट है, उन सबके लिए जो ड्यू डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ड्यू डेट यहां पर 30 सितंबर से बढ़ाकर 7 अक्टूबर कर दी गई है। अब बात यह आती है कि आपको 7 अक्टूबर का वेट नहीं करना है, जल्द से जल्द अपनी Tax Audit रिपोर्ट जो है वो फाइल करें और फ्री हो जाए। कई लोगों की प्लानिंग थे 1 तारीख या 2 तारीख को यहां पर हॉलीडे करने की, लेकिन अब उन सबकी प्लानिंग यहां पर जो है रद्द कर दी गई है, क्योंकि यहां पर जो ड्यू डेट है अब फिर से 7 दिन और एक्स्ट्रा यहां पर चार्टर्ड अकाउंटेंट लोगों को काम करना पड़ेगा, क्योंकि एंड मोमेंट पर जो रिपोर्टें पेंडिंग पड़ी हुई थी अब उन्हें फाइल करने के लिए अच्छा खासा समय आपके पास दिया गया है। तो 7 दिन का समय है, इसको यूटिलाइज करें और अपनी जितनी भी कंप्लीटेड ऑडिट पेंडिंग पड़ी हुई है जो उसे जल्द से जल्द कंप्लीट जरूर करें। तो दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट, एक इंपॉर्टेंट न्यूज जो है हम यहां पर आपके लिए लेकर आए कि Tax Audit रिपोर्ट की जो डेट है वो एक्सटेंड करके 7 दिन तक एक्सटेंड करके 7 अक्टूबर 2024 कर दी गई है।